साथियों, अगर आपको या आपके फैमिली मेंबर में से किसी भी पर्सन को अगर लाइफ में कभी भी गर्दन अकड़ जाता है या फिर पूरे शरीर में कहीं पर भी मोच आ जाती है, चाहे पैर में हो, कमर में हो, कहीं पर भी अगर मोच आ जाती है, तो उसके लिए मैं आज बेहद कम दाम में काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल दवा लेकर आया हूं। और इसको मात्र दो से तीन खुराक खाने में ही पूरी तरह से आपका गर्दन अकड़ गया है तो भी, अगर कहीं पे मोच आ गया तो भी पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और आप इसको कहीं से किसी भी मेडिकल स्टोर से परचेज करके खा सकते हो। साथियों, अक्सर आपने देखा होगा अगर किसी को मोच आ जाती है तो कहीं से भी या फिर किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से जाकर के एक रुपये वाला टैबलेट ले करके वो खा लेते हैं और उनका दर्द जो है थोड़ी देर के लिए गायब हो जाता है और फिर से दोबारा दर्द जो है चालू हो जाता है। तो ऐसे में आपका जो मोच है वो वैसे का वैसा बना रहता है और कभी कभार तो एक्सरे लेने की नौबत भी आ जाती है, हड्डी वाले डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत भी पड़ जाती है। तो ऐसे में अगर आपको दवा के बारे में जानकारी रहेगा तो आप उसको लेकर के गर्दन अकड़ गया है, कहीं भी मोच आ गया है तो उसको पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। तो इस दवा के बारे में पूरी जानकारी पाने के लिए इस वीडियो के साथ बने रहिए। नमस्कार साथियों, मैं हूं विजय प्रकाश गुप्ता और आप इस समय देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल vijay pharmacy को। साथियों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बने बेल बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि मैं जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप उसको भी देख पाएँ।
Vijay pharmacy, all types medicine.
तो साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एलोपैथिक दवा के बारे में जानकारी देने वाला हूं। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप किसी भी एलोपैथिक दवा को खाने से पहले अपने नज़दीकी डॉक्टर से या फिर किसी भी फार्मासिस्ट से एक बार सलाह अवश्य ले लें, इसको कैसे खाना है, क्या करना है, तो अच्छा रहेगा, आपको कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। तो साथियों, चोट मोच के लिए आपको सबसे पहले एक फ्लेक्सान एम आर का टैबलेट लेना है। फ्लेक्सान एम आर टैबलेट ले लीजिए और इसका जो कॉम्बिनेशन है आइबुप्रोफेन, पैरासीटामॉल और इसमें जो मेन मोच में काम आने वाला घटक है वो है क्लोरजॉक्साजोन। इसका इस्तेमाल अक्सर मोच पड़ने पर, गर्दन अकड़ जाने पर किया जाता है। पूरे शरीर में कहीं भी मोच हो तो आप फ्लेक्सान एम आर लीजिए और इसके साथ में आपको न्यूरोबियान लेना है। न्यूरोबियान या फिर ऑप्टिन्यूरॉन का टैबलेट आपको ले लेना है। इससे जो है रक्त संचार तेज़ी से होता है और जहाँ पर मोच पड़ा हुआ है वहाँ से काफ़ी जल्दी राहत मिल जाता है। और तीसरे नंबर पर अगर आपको एसिडिटी है, गैस बन रहा है, तो एक एसिलाक का नॉर्मल दवा लेना है। एसिलाक जो है डेढ़ सौ एम जी का आप ले लीजिए। ज़्यादा महंगा गैस की गोली खाने की ज़रूरत नहीं है, आपको सस्ते में काम चल जाएगा। इसका भी बहुत बढ़िया रिस्पांस है, एसिलाक डेढ़ सौ, या फिर अगर आपको ज़्यादा गैस बन रहा है तो आप इसको तीन सौ कर सकते हैं। और अगर आपका दर्द काफ़ी ज़्यादा है, आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है, तो आपको एक डिक्सोना या फिर ओमनाकार्टिल का टैबलेट ले लेना है और चारों को मिला करके आपको सुबह शाम लेना है। अगर आप चार खुराक खाते हैं तो दर्द पूरी तरह से गायब हो जाएगा, पूरी तरह से मोच अकड़ आपके शरीर में कहीं पर भी हो पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। आपको मात्र पहले ही खुराक से आराम मिल जाएगा। लेकिन अगर आप चार डोज ले लेते हैं सुबह शाम तो आपका मोच अकड़ पूरी तरह से ठीक हो जाएगा, आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और अगर सूजन भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, इसमें जो आइबुप्रोफेन मिला हुआ है, पैरासीटामोल मिला हुआ है, ये सूजन को भी कम करता है और दर्द में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। तो इसलिए आप मात्र इन चार टैबलेट का इस्तेमाल करके पूरे शरीर में कहीं भी पड़े हुए मोच को, गर्दन के अकड़ को जड़ से ठीक कर सकते हो। और अगर आप मालिश के लिए कुछ भी इस्तेमाल करना चाहते हो तो कर सकते हो, जैसे ओमनी जेल, मूव, ओलनी, ये सारे जेल को इस्तेमाल कर सकते हो। आपको ऑइंटमेंट को लगा करके छोड़ देना है, वो धीरे धीरे काम कर देगा। तो मात्र इन चार दवाओं का इस्तेमाल करके आप अपने मोच को, अकड़े हुए गर्दन को पूरी तरह से ठीक कर सकते हो। तो मुझे उम्मीद है आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा, आपको इस दवा से काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। बहुत जल्द मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार साथियों, आपका दिन शुभ हो।
Search and subscribe Vijay Pharmacy on YouTube for more medicine related videos and press bell notification for latest update.